नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Dinesh K Vohra. स्वागत है आपका News Time के इस ताजा अंक के अंदर। दोस्तों, जब कभी बात होती है सहयोग करने की, सौहार्द, सहयोग और कहीं ना कहीं मेलजोल से संसद को चलाने की बात होती है, लेकिन ऐसा लगता है कि संसद वैसे ही चलेगी जैसे 10 साल पहले चली थी, 10 सालों में चली थी। ना लोगों के रवैये बदले, बस एक चीज बदली कि 10 सालों में विपक्ष जो था वो बहुत बलशाली हो गया, टिट फॉर टैट करने लगा। ये बात मोदी जी को बर्दाश्त नहीं हुई, क्योंकि उनको गुजरात की असेंबली में भी ऐसी आदत नहीं थी और 10 साल तक कमजोर विपक्ष के आगे जो कटाक्ष वो करते थे तो उनको बोलने की आदत थी, सुनने की आदत नहीं थी। पर शायद मोदी जी एक बात भूल गए, समय की घड़ी की सुइयाँ चलती रहती हैं, इंसान रुक जाता है। कहीं ना कहीं मोदी जी की दो स्पीचेस से एक बात का एहसास हुआ, कल वो मेरा टाइटल भी था, रिपीट भी कर देता हूँ, कि मोदी की जिंदगी पुराने घंटा घर की रुकी हुई घड़ी की तरह है, जो लगी तो हुई है लेकिन कोई समय नहीं बताती। हाँ, दिन में एक बार सही समय बता देती है वो, पर कभी-कभी सुई अटक जाती है, इंसान उसके आगे चल नहीं पाता है। वही कांग्रेस, वही पैरासाइट, वही परजीवी, वही 70 साल, वही इमरजेंसी। आखिरकार इंसान भी बासी रोटी कब तक खाएगा? और कल जब मैंने एक प्रोग्राम किया और शाम को, जिसमें मैंने बताया कि राहुल गांधी की स्पीच को संसद टीवी के यूट्यूब चैनल पे जब कल मैंने प्रोग्राम किया था तो छह लाख सतहत्तर हजार लोग देख चुके थे उस पर। मैं एक आईने की बात करता हूं, मैं वो बीजेपी आईटी सेल के फेक सर्विस की बात नहीं करता हूं जहाँ मोदी जी को ब्रह्मांड का स्वामी बताया जाता है। तो छह लाख सतहत्तर हजार व्यूज राहुल की स्पीच पे यूट्यूब के संसद टीवी के चैनल पे आ चुके थे, जबकि मोदी जी की स्पीच की, लोकसभा स्पीच के जो टोटल व्यूज थे वो सिर्फ छियासठ हजार थे, टेन टाइम्स लेस। ये इस बात को शो करता है कि लोग जैसे ही मोदी का चेहरा आता है टीवी भी बंद कर देते हैं और यूट्यूब भी बंद कर देते हैं, लेकिन राहुल को देखने वालों की संख्या टेन टाइम्स हो गई। सिर्फ इस पर नहीं, इवन टीवी की जो टीआरपी आई है, the maximum people who are seen on the television is Rahul Gandhi. कमाल की बात यह है कि मैं आपको बताऊँ कि जो टीआरपीज आई हैं और जो रियल व्यूज आए हैं यूट्यूब की संसद टीवी से, आपको यकीन नहीं आएगा, six times more people have seen Akhilesh Yadav speech in Lok Sabha than Modi's actually. और कल शाम तक राज्यसभा की स्पीच को पांच छह घंटे हो गए थे, तो सिर्फ 7,800 लोगों ने देखा था मोदी की स्पीच को, उससे ज्यादा खड़गे की स्पीच को लोग देख चुके थे।
जो सूरज चढ़ता है वो सूरज उतरता भी है। इंसान जैसे जैसे झक्की होता जाता है वैसे वैसे सोचता है कि मैं और टकराऊँगा, मैं और टकराऊँगा, मैं लड़ सकता हूँ। लेकिन कभी कभी भूल जाता है कि अब बाहों में, टांगों में, जुबानों में इतनी शक्ति नहीं रह गई है। मेरा मुकाबला, ये शब्द कहते कहते मेरा मुँह काला बोल दिया उन्होंने, और ऐसी गलतियाँ ना जाने कितनी उन्होंने बात बात की। लोग हँसते भी हैं। कई तो फोटोग्राफ्स आए संसद के जहाँ पर मोदी की स्पीच पर उनके अपने मेंबर जमाइया लेते हुए दिखाई दिए, मुँह पर हाथ रख के दिखाई दिए, या एक किस्म से उन्हें कोई इंटरेस्ट नहीं है क्योंकि उनको मालूम है कि ये बासी रोटी खिलाएगा, वही पुरानी बातें लेके आएगा। पर मैंने कहा ना, वक्त तो बदलेगा, वक्त की सुइयाँ तो रुकती नहीं है, पर ये आदमी वहीं पर रुक गया है। उसको लगता है कि थोड़ा वक्त मेरे पास अभी और है, तो अब मैं हार कैसे मान लूँ, टकराऊँगा और ऐसा टकराऊँगा। और एक शब्द जो बीच में बोल के गए कि कांग्रेस ने एक ऐसा इकोसिस्टम बनाया है जिसका उनका मतलब यह था कि उस इकोसिस्टम को मुझे अब डिसमेंटल करना पड़ेगा। यह इकोसिस्टम देशद्रोहियों का, राजद्रोहियों का सिस्टम है। पर कभी-कभी दाल गलती नहीं है। क्या किया जाए? फिलहाल इसी मुद्दे पर बात करेंगे कि मोदी जी ने टकराव का रास्ता चुन लिया है। अपोजिशन तो कमर कस के आया था इस पर, कुर्सी की पेटी बाँध ली है उसने तो कि भैया मैं तो तैयार बैठा हूँ टेक ऑफ के लिए इस टाइम। अब इनको यह बर्दाश्त नहीं कि दूसरा आदमी कुर्सी की पेटी बाँध ले, तो ये सोचते हैं कि अगर मैं ठोक तंत्र की वापसी करूँगा तो मैं इनको पिन डाउन कर सकता हूँ। और शायद प्लान चल रहा है कि राहुल गांधी को कितना जल्दी फिर कोर्ट केसेस में फंसा के जेल भेज दिया जाए। पर अब क्या कहते हैं कि एक बार मशाल जल जाती है तो फिर वो बुझती नहीं है एक्चुअली, ये मेरा मानना है। और एक बार को जब इतना सशक्त विपक्ष है तो उन्होंने सांस तो लेने नहीं दी। और 22 तारीख से नया सेशन स्टार्ट हो रहा है बजट का 9 अगस्त तक का। तो मैं समझता हूँ कि उसके अंदर विपक्ष ऐसी तैयारी करके आ रहा है जिसका तोड़ इनके पास नहीं होगा। रेलवे हो, शिक्षा हो, हेल्थ हो, एग्रीकल्चर हो, मैन्युफैक्चरिंग हो, इंफ्रास्ट्रक्चर हो, सबके ऊपर बिल्कुल टू the point comment करने के लिए राहुल की और इंडिया गठबंधन की टीम आ रही है बजट को भी तोड़ने के लिए। बातचीत करने के लिए प्रशांत गढ़वी, राकेश अचल जी, अमरेंद्र राय जी और मोहम्मद खालिद साहब, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। गढ़वी साहब, आज आपके पास ही आता हूं, बहुत दिनों बाद आप आए हैं। क्या समाचार है गुजरात से? हिंदू हिंसक है, अलग-अलग इलाकों में भारतीय जनता पार्टी आरएसएस के लोगों ने दिखा दिया, सूरत में, अहमदाबाद में, कि भाजपा और आरएसएस का हिंदू हिंसक ही है, कोई शक वाली बात ही नहीं है। राहुल ने कहा, बीजेपी, आरएसएस, वीएचपी, बजरंग दल ने प्रूव करके दिखा दिया, हाँ हम हिंसक हैं। अब उसके बाद जो मर्जी कहिए गढ़वी साहब।
सो, गुजरात तो डेफिनेटली आप सब जानते हैं कि मतलब ऐसे रंग में रंगा हुआ है, पूरा केसरिया केसरिया हुआ है। तो और उसमें खास करके जहाँ तक संसद का सवाल होता है, अभी डेफिनेटली समय बदल चुका है, बट संसद में कुछ बोला गया है उसको प्रूव करने के लिए। देखिए प्रो जिसको बोलते हैं ना प्रो, तो प्रूव को प्रो में ही योग किया जाता है, प्रूव किया जाता है। तो प्रो अभी पूरे देश में सिर्फ गुजरात है, हम सबको पता है, थोड़ा बहुत अभी मध्य प्रदेश भी बचा हुआ है, बाकी ऑलरेडी कहीं ना कहीं आँख खुल गई है, कहीं ना कहीं रिएक्शन दिखना शुरू हो चुका है। सिर्फ और सिर्फ गुजरात और मध्य प्रदेश जिन्होंने ऑलमोस्ट 99 100% रिजल्ट दिया है लोकसभा में भी और इवन उसकी विधानसभा में भी। तो ये जहाँ प्रो है वहाँ प्रूव कर रहे हैं, बाकी जगह नहीं किया। राजस्थान में क्यों नहीं किया, आसाम में क्यों नहीं किया? तो ये जगह संसद का जो वर्ड्स था हिंदू हिंसक है, वो जहाँ पर प्रो है वहाँ प्रूव करने का ट्राई कर लिया, ठीक है, वो अलग बात है। ओवरऑल आपकी जो बात है, आज का जो मुद्दा है, अब समय मुझे लग रहा है कि समय का समय चक्र, जैसे काल चक्र घूमता है, समय चक्र भी घूमता है। और घड़ी में आप ऑन लिखो, घड़ी ऑन होती है, ओ एन, उसका जो स्पेलिंग है O N O N O N, पूरा सर्कल खत्म कर दो, तो एक बार का ऑन जब खत्म होता है तो दूसरा सर्कल नो से शुरू होता है, N O N O N O. So अभी वो नो वाला चक्कर जो हम काफी टाइम से बात कर रहे हैं वो ऑलमोस्ट शुरू हो चुका है। और अब सही मतलब विपक्ष मजबूत होके तो आया ही है, पर अब सही संसद शुरू हुआ है। आज तक क्या है, संसद में भी आ, मतलब एक तरफा रहता था। आ, जब क्रिकेट में क्या होता है, पूरी टीम फॉर्म में होती है ना, तो टेंथ प्लेयर भी आके कुछ ना कुछ खेल जाता है, या वो जो भी खेलता है सबको अच्छा लगता है। तो जो पिछले दो टर्म में मोदी जी की जो प्रसिद्धि थी, उनके लिए जो लोगों का उन लोग उनके प्रति जो भाव था, तो संसद में वो मेजोरिटी दिखती थी, विपक्ष कमजोर भी था और संख्या भी कम थी, तब कोई भी आके कुछ भी बोलता था, तब कैप्टन कभी सामने नहीं आता था। अब ये ये टर्म में आप देखो, पहले ही दिन से कैप्टन ही सीधा पिच पे उतर गया है, मोदी जी आके बोलने बोलने लगते हैं। पहले क्या था, अनुराग ठाकुर, स्मृति ईरानी, कोई और गजेंद्र सिंह, कोई और वो डॉक्टर जितेंद्र सिंह, जैसे आके कोई भी मतलब eighth man, ninth man, tenth man आके भी बॉलिंग कर जाता था, बैटिंग भी कर जाता था। अभी ये कैप्टन को लगा कि अभी तो बाजी हमको ही संभालनी पड़ेगी, वरना पूरा ऑल आउट अभी जो हुआ है उसकी जगह ऑल आउट हो जाएँगे, पता नहीं चलेगा। सो ओवरऑल देश में भी आप देखो तो देखिए, आपने मेहनत नहीं किया है, आपने सोशल मीडिया से जीत के आए, प्रधानमंत्री बने, पक्ष को इतना बड़ा बनाया, फिर आपने जो किया वो एक अत्थू किया, लेकिन इन्होंने ग्राउंड ग्रास रूट लेवल पे मेहनत किया है, पूरा भारत जोड़ो यात्रा किया, सबके साथ मिले, सबके साथ बैठे, और जो रियलिटी मतलब वास्तविकता को ग्राउंड पे रखा, जो लोगों ने एक्सेप्ट किया, तब जाके ये परिणाम आया है। ये ये रिजल्ट ऐसे नहीं आया है ना, रिजल्ट को मतलब ना ईवीएम लाया है, ना कोई जादू टोना करके लाए हैं। जो रिजल्ट आया है ओनली एंड ओनली वास्तविकता से लोगों को जो वो किया गया है, मतलब अवेयर किया गया है, उसके हिसाब से रिजल्ट आया है। तो इस बार अभी पहला क्वेश्चन, कितना टिकेगी सरकार, हम सबको पता है कि कभी भी हो सकता है। मेरा तो मानना है कि वायनाड की इलेक्शन की राह देख रहे हैं, द मोमेंट वायनाड का इलेक्शन खत्म हो जाएगा उसके बाद कुछ भी हंगामा हो सकता है। इस बार का संसद अगर ये बार मैनेज नहीं किया, क्योंकि इनको सबसे ज्यादा डर ये है कि अगर इस बार कुछ भी गलत हो गया तो सीधा फ्लोर टेस्ट पे आ जाएगा, और फ्लोर टेस्ट डेफिनेटली कभी भी सरकार गिरा सकता है। उतना कॉन्फिडेंस दोनों साइड पे है, दोनों साइड पे, ये साइड तो है ही है, बट ये साइड पे भी है जहां पर वो सत्ता बना के बैठे। और ओवरऑल वापिस अगर आपने आपका क्वेश्चन गुजरात पे है तो देखिए गुजरात में कुछ नहीं हो सकता है अभी तक, क्योंकि ऑलरेडी एक दो चीज ऐसी है जो मतलब हिंदुत्व वाली जो बात है उतनी हावी कर गई है लोगों के दिमाग में, और हिंदू मुस्लिम वाली बात खास करके 80-20, ये जो यूपी में जो रिजल्ट आया वो इसका नतीजा नथिंग अदर देन 80-20, 80-20 जो लोग ओपन में बोलते थे वो 80-20 ने ही दिखा दिया कि एक्चुअल सिनेरियो क्या होना चाहिए। तो ये तो भारी पड़ने वाला है और, और भी भारी पड़ने वाला है, क्योंकि ये राहुल गांधी का नेट प्रैक्टिस चल रहा है अभी, तो ये धीरे धीरे मतलब नेट प्रैक्टिस तो हो चुका, तो अभी वो धीरे धीरे नेट प्रैक्टिस से सेंचुरी की ओर जा रहे हैं।